नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो आरओ एआरओ एग्जाम्स जो 11 फरवरी को होने वाला है, तो उसके लिए विशेष विशेषण विशेष विशेषण से क्वेश्चन 100 टॉप क्वेश्चन रहेंगे जो hindi के लिए आपको सहायक सिद्ध होंगे। तो सबसे जो है कठिन टॉपिक भी आप लोग hindi में मानते हैं कि विशेष विशेषण से क्वेश्चन जो है समझ में नहीं आता है, तो इसको आप एक बार 100 क्वेश्चन इसमें वीडियो में इंक्लूड है, एक बार इसको आप लोग देख कर जाइए, कल एग्जाम है, ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस अच्छी से हो सके। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो यहां पर लेते हैं पहला क्वेश्चन दिया है, किस वाक्य में प्रविशेषण यानी प्रविशेषण नहीं है। तो किस वाक्य में जो है प्रविशेषण नहीं है, तो प्रविशेषण नहीं है ये पूछा जा रहा है किस वाक्य में। तो यहां पर जो आंसर होगा, केवल आंसर मैं आपको बताते जा रहा हूं, यहां पर याद रखिएगा, बच्चे समझदार हो गए, बच्चे समझदार हो गए। तो इसमें जो है प्रविशेषण का प्रयोग नहीं किया गया है, तो बी वाला ऑप्शन यहां पर सही हो जाएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, आसमान का रंग नीला है, विशेष पहचाने। तो इसमें आसमान का रंग नीला है, कौन सा इसमें विशेष है, नीला, आकाश, आसमान या रंग। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, आसमान। आसमान क्या है, विशेष्य है। क्वेश्चन नंबर दो है, सुहावना शब्द किसका परिचायक शब्द है? सुहावना शब्द किसका परिचायक शब्द है? तो यहां पर आंसर देखिए हो जाएगा विशेष, विशेषण, क्रिया विशेषण या संज्ञा। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका भी विशेषण का। किसका परिचायक है ये? विशेषण का। क्वेश्चन नंबर चार पर आते हैं, दिए गए विकल्पों में उन्नति शब्द क्या दर्शाता है? उन्नति शब्द क्या दर्शाता है ये पूछा जा रहा है यहां पर। उन्नति शब्द क्या दर्शाता है? विशेष्य या प्रतिविशेषण या विशेषण या क्रिया विशेषण। तो उन्नति शब्द क्या दर्शाता है? यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, विशेषण है। क्या है? विशेषण। क्वेश्चन नंबर पांच पर आते हैं, पांचवा नंबर देखिएगा, दिए गए विकल्पों में पवित्रता का विशेषण कौन सा है? पवित्रता का विशेषण यहां पूछ रहा है कौन सा है। तो यहां पर दिया है पाक या पवित्रतात्मा, पवित्र या पवित्रतम। तो पवित्रता का विशेषण होगा पवित्र, सी वाला ऑप्शन यहां पर सही हो जाएगा, पांचवा का सी पवित्र।
क्वेश्चन नंबर छह पर आते हैं, न्यूनतम विशेषण की कौन सी अवस्था है? न्यूनतम विशेषण की कौन सी अवस्था है? तो यहां पर हो जाएगा इसका आंसर डी, उत्तमा अवस्था। कौन सी अवस्था है? उत्तमा अवस्था। सात नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा, विशेषणों की तुलना के आधार पर कितनी अवस्थाएं होती हैं? कितनी अवस्थाएं होती हैं? यहां पर दिया है दो, पांच, चार, तीन। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, तीन अवस्थाएं होती हैं। कितनी होती हैं? तीन अवस्थाएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं। आठवां नंबर देखिएगा, सालों बाद उसका प्रवासी पति लौट आया, इस वाक्य में कौन सा शब्द विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा प्रवासी क्या है? विशेषण है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रवासी। क्वेश्चन नंबर आठ नौ पर आते हैं, विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द क्या कहलाता है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, प्रविशेषण। क्या कहलाता है? प्रविशेषण। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं, भारत की सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र तथा सबसे लंबी नदी गंगा है। वाक्य में प्रयुक्त शब्द सबसे क्या है? यहां पर पूछ रहा है सबसे क्या है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा सबसे क्या है? प्रविशेषण है। क्या है? प्रविशेषण है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आते हैं, चर्चा शब्द से बना विशेषण है। चर्चा शब्द से बना विशेषण है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, चर्चित। चर्चा शब्द से बना विशेषण क्या है? चर्चित है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण नहीं है? कौन सा विशेषण नहीं है? तो यहां पर जो है नमक क्या है? विशेषण नहीं है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नमक विशेषण नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं, निम्नलिखित में से विशेषण है, तो यहां पूछा जा रहा है कौन इसमें विशेषण है, इसका आंसर हो जाएगा डी, शांत क्या है? विशेषण है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण को पहचानिए। तो यहां पर विशेषण शब्द को पहचानना है, कौन सा इसमें है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा ए, ऐतिहासिक क्या है? विशेषण है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, वह बहुत धार्मिक व्यक्ति है, वाक्य में रेखांकित पद है। तो धार्मिक यहाँ रेखांकित पद है, इसको याद रखिएगा। तो धार्मिक के बारे में क्या है? संज्ञा है, क्रिया है, सर्वनाम है या विशेषण है। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, क्या है? विशेषण है। क्वेश्चन नंबर सोलह पर आते हैं, इस पर्वतमाला में बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ है, बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ है, ये पूछ रहा है। तो इसमें विशेषता पूछ रहा है, प्रकट करना है क्या है इसमें, तो यहां पर आंसर हो जाएगा इसका बी, बहुत विशेषता है इसकी। क्वेश्चन नंबर सोलह पर, सत्रह नंबर पर आते हैं, सत्रह नंबर देखिएगा, राम बहुत बहादुर है, यहां पर दिया है राम बहुत बहादुर है, इस वाक्य में कौन सा शब्द विशेष्य है? तो यहां पर विशेष पूछा है कौन सा शब्द इसमें जो है विशेष्य है। इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, राम क्या है इसमें विशेष्य है। अठारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भाषण के लिए उपयुक्त विशेषण होगा? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, ओजस्वी। ओजस्वी जो है उपयुक्त विशेषण है भाषण का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर आते हैं, विशेषण का लिंग किसके अनुसार होता है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा ये विशेष्य के अनुसार। किसके अनुसार? विशेष्य के अनुसार। बीस नंबर क्वेश्चन है, मुझे छोटी बच्ची के लिए कुछ नए कपड़े खरीदने हैं, वाक्य में कितने विशेषण हैं? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बीस का ये तीन विशेषण है। कितने हैं इसमें? तीन विशेषण है। तीन विशेषण कौन कौन है? तो एक तो छोटी हो गया आपका, छोटी, कुछ, और इसके बाद नए, ये तीन विशेषण हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर आते हैं, इनमें से कौन सा शब्द विशेषण का उदाहरण नहीं है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा इक्कीस का सी, अंतर विशेषण नहीं है, विशेषण का उदाहरण नहीं है। बाईस नंबर है, संस्कृति का विशेषण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, सांस्कृतिक, ये संस्कृति का विशेषण है। तेईस नंबर है, अतिरंजन शब्द का विशेषण कौन सा होगा? अतिरंजन, तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, अतिरंजित, ये विशेषण होगा यहां पर। चौबीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, यह गाय अधिक दूध देती है, वाक्य में अधिक विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, दूध की विशेषता बता रहा है। किसकी? दूध की, बी सही हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, अग्नि का विशेषण कौन सा होगा? अग्नि का विशेषण कौन सा होगा? तो यहां पर आंसर हो जाएगा ए, आग्नेय। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, कांटा का विशेषण कौन सा होगा? कांटा का, तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका ए, कंटीला। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, वह श्रेष्ठ उपासक है, वाक्य में प्रयुक्त विशेष्य कौन सा है? तो विशेष यहां पूछ रहा है कौन सा है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा ए, उपासक क्या है? विशेष्य है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अध्यात्म शब्द का विशेषण कौन सा है? अध्यात्म शब्द का विशेषण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, आध्यात्मिक। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्न वाक्य विशेषण की किस अवस्था से है? यह करेला कड़वा है, तो कौन सा विशेषण यहां पूछ रहा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा बी, मूला अवस्था, बी सही हो जाएगा। तीस नंबर क्वेश्चन है, विशेषण मूलतः कितने प्रकार के होते हैं? तो विशेषण मूलतः कितने प्रकार के होते हैं? तो ये चार प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं विशेषण।
हाँ, कौन कौन अगर पूछेगा कौन कौन होते हैं तो याद रखिएगा गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। क्वेश्चन नंबर 31 पर आते हैं, जिन संज्ञाओं की विशेषता बताई जाती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहा जाता है विशेष्य। जिन संज्ञाओं की विशेषता बताई जाती है उन्हें क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। 32 नंबर क्वेश्चन है, विशेषण किसकी विशेषता बतलाता है? विशेषण किसकी विशेषता बतलाता है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा बी, संज्ञा और सर्वनाम दोनों की विशेषता बताता है। 33 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, इनमें से विधेय विशेषण का उदाहरण कौन सा है? इसमें आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी यहां पर जो है विधेय विशेषण का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 34 है, निम्न में से कौन सा शब्द स्पर्श बोधक विशेषण है? तो स्पर्श बोधक विशेषण पूछ रहा है कौन सा है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा बी, कोमल। क्वेश्चन नंबर 35 है, उर्वशी अत्यंत सुंदर है, इनमें से कौन सा शब्द प्रविशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा 35 का सी, अत्यंत क्या है, प्रविशेषण है। क्वेश्चन नंबर 36 है, यह कुत्ता मेरा है, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण का प्रकार बताइए। तो यह कुत्ता मेरा है, तो इसमें कौन सा विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा सी, सार्वनामिक विशेषण है। कौन सा है? सार्वनामिक। क्वेश्चन नंबर 37 पर आते हैं, इनमें से यौगिक सार्वनामिक विशेषण का कौन सा उदाहरण सही है? कौन सा उदाहरण सही है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा डी, ऐसा आदमी नहीं देखा, ये जो है सार्वनामिक विशेषण का उदाहरण सही है। क्वेश्चन नंबर 38 है, यह घर मेरा है, इस वाक्य में यह किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, सार्वनामिक विशेषण है। कौन सा है? सार्वनामिक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर 39 पर आते हैं, वह पड़ोसी, वह मेरा पड़ोसी है, इस वाक्य में वह किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, सार्वनामिक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर 40 पर आते हैं, यह किताब मेरी है, इस वाक्य में यह किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, सार्वनामिक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर 41 है, यह कहानी रोचक है, यह विशेषण का कौन सा भेद है? यह विशेषण का कौन सा भेद है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, सार्वनामिक विशेषण का भेद है। क्वेश्चन नंबर एक बयालीस है, मैंने अपना घर मटमैले रंग का करवाया, इसमें मटमैला शब्द क्या है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा मटमैला शब्द क्या है? तो मटमैला शब्द विशेषण है। क्वेश्चन नंबर 43 पर आते हैं, निम्नलिखित प्रश्न चार विकल्पों में से संज्ञा शब्द से बनने वाली सही विशेषण शब्द वाला विकल्प चुनिए। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका तैंतालीस का बी, शक्तिशाली सही विशेषण शब्द है यहां पर। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, बसंत के मौसम में पीले फूल खिलते हैं, प्रस्तुत वाक्य में विशेषण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, पीले। पीले क्या है? विशेषण है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, नीचे दिए गए शब्द किस गुणवाचक विशेषण के प्रकार है? अच्छा, दानी, न्यायी, कृपालु। कृपालु। तो यहां पर आंसर हो जाएगा पैंतालीस का आपका सी वाला ऑप्शन हो जाएगा, गुणबोधक है। क्या है? गुणबोधक है। छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, चीनी, मद्रासी, बिहारी आदि शब्द कौन सा विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा सी, स्थान बोधक विशेषण है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, योग्य व्यक्ति ही पहचाना जाता है, वाक्य में योग्य शब्द क्या है? तो वाक्य में आपका योग्य शब्द होगा गुणवाचक विशेषण है। क्या है? गुणवाचक विशेषण है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्न वाक्यों में से विशेषण संबंधी वाक्य चुनिए। तो इसमें कौन सा विशेषण है ये आपको वाक्य चुनना है। तो यहां पर आंसर हो जाएगा सी, सुनयना अच्छा चित्र बनाती है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, नीचे दिए गए कौन सा गुणवाचक का उदाहरण नहीं है? यहां पर पूछा है गुणवाचक का उदाहरण नहीं, तो यहां पर आंसर हो जाएगा डी, बहुत लंबी रस्सी, ये गुणवाचक का उदाहरण नहीं है। क्वेश्चन नंबर पचास पर आते हैं, पचास नंबर देखिएगा, समझदार शब्द विशेषण का कौन सा भेद है? समझदार शब्द, तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, गुणवाचक विशेषण का भेद है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन पर आते हैं, मोह शब्द यहां पर दिया है, मोह शब्द कौन सा विशेषण है? तो मोह शब्द में कौन सा विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, गुणवाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर बावन है, सफेद कमीज में कौन सा विशेषण है? सफेद कमीज में कौन सा विशेषण है? तो यहां आंसर हो जाएगा आपका सी, गुणवाचक है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, सच्चे लोग कभी हारते नहीं हैं, इस वाक्य में सच्चे किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका ए, गुणवाचक विशेषण है। क्या है? गुणवाचक विशेषण है। चौवन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, दूध मीठा है, इस वाक्य में मीठा किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर भी आंसर हो जाएगा आपका बी, गुणवाचक विशेषण है। क्या है? गुणवाचक विशेषण है। पचपन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अच्छे बच्चे कभी झूठ नहीं बोलते हैं, इस वाक्य में अच्छे किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, गुणवाचक विशेषण है।
छप्पन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, काढ़ा कड़वा है, इस वाक्य में कड़वा किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका ये गुणवाचक विशेषण है। संतावन नंबर क्वेश्चन है, रामायण सुंदर रचना है, इस वाक्य में सुंदर किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी गुणवाचक विशेषण है। अंठावन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, विद्वान व्यक्ति पूज्य होते हैं, वाक्य में प्रयुक्त विशेषण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा अंठावन का सी हो जाएगा गुणवाचक विशेषण है। उनसठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सच्चे देशभक्त सदा अभिनंदनीय है, इस वाक्य में सच्चे किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका ए गुणवाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर साठ है, श्रीदेवी के लिए सुवर मिला, इस वाक्य में सु किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर भी आंसर हो जाएगा आपका बी गुणवाचक विशेषण है। इकसठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मोहन एक शालीन लड़का है, इस वाक्य में शालीन शब्द क्या है? तो इस वाक्य में शालीन शब्द क्या है? गुणवाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर बासठ नंबर पर आते हैं, चाय फीकी है, इस वाक्य में फीकी किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी गुणवाचक विशेषण है। तिरसठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी उपरोक्त सभी, गरीब, सूखा, पीला सा, ये सब गुणवाचक विशेषण हैं। चौसठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर चौसठ है, चौसठ नंबर देखिएगा, दादी ने ढेर सारे खिलौने खरीदे, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण नहीं है? तो यहां पर मनो अनाज, ये जो है गुणवाचक विशेषण नहीं है। छाछठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, नवरस है, इस वाक्य में नव किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी संख्यावाचक विशेषण है। क्या है? संख्यावाचक विशेषण है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अष्टादश पुराण है, इस वाक्य में अष्टादश किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा ए संख्यावाचक विशेषण है। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, बैताल पचीसी किस विशेषण का उदाहरण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा अड़सठ का डी समुदायवाचक। बैताल पचीसी किस विशेषण का उदाहरण है? तो समुदायवाचक विशेषण का उदाहरण है। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, कुछ बच्चे इधर आओ वाक्य में विशेषण पहचानिए। कुछ बच्चे इधर आओ वाक्य में कौन सा विशेषण है यहां पूछा जा रहा है। इसमें आंसर हो जाएगा डी, संख्यावाचक है। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, कौन सा विशेषण निश्चित संख्यावाचक विशेषण नहीं है? तो निश्चित यहां पर नहीं पूछा है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा इसका सी, सैकड़ों लोग मारे गए, निश्चित जनसंख्या संख्यावाचक विशेषण नहीं है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, पच्चीस रुपए दीजिए वाक्य में विशेषण पहचानिए। तो यहां पर हो जाएगा निश्चित संख्यावाचक विशेषण है, क्योंकि पच्चीस रुपया निश्चित है यहां पर। बहत्तर नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, कितने प्रश्न करने हैं, इस वाक्य में विशेषण भेद हैं। कितने प्रश्न करने हैं यानी इसमें जो है पता नहीं है, तो बहत्तर का आंसर हो जाएगा बी, संख्यावाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, चंद रुपए बचाने के चक्कर में कई लोगों को शर्मसार होना पड़ा, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण का भेद पहचानिए। तो इसमें कौन सा भेद है ये पहचानना है, तो यहां पर हो जाएगा अनिश्चित वाचक विशेषण है ये। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, चौथा व्यक्ति ज्यादा होशियार है, इस वाक्य में चौथा क्या है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा संख्यावाचक विशेषण है। क्या है? संख्यावाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर पर आते हैं, क्रमवाचक विशेषण का उदाहरण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, दूसरा है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, इनमें से आवृत्तिवाचक विशेषण का उदाहरण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, चौगुना। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, पहली पुस्तक वापस करो में पहली कौन सा विशेषण है? तो पहली कौन सा विशेषण यहां पूछा जा रहा है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, क्रमवाचक विशेषण है। कौन सा है? क्रमवाचक विशेषण है। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, मेरी बहन दसवीं कक्षा में पढ़ती है, इस वाक्य में दसवीं शब्द का कौन सा विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा संख्यावाचक विशेषण है। उन्यासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, उन्यासी नंबर, मुझे दस दिन की छुट्टी चाहिए, इस वाक्य में दस किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा ए, संख्यावाचक विशेषण है। अस्सी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, इनमें से संख्यावाचक विशेषण से संबंधित कौन है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा डी, चार कुर्सियां क्या है? संख्यावाचक विशेषण है। इक्यासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, इनमें से गणनावाचक विशेषण का उदाहरण कौन सा है? तो गणनावाचक, तो यहां पर आंसर हो जाएगा इक्यासी का ये तीन, क्या है? गणनावाचक विशेषण का उदाहरण है।
क्वेश्चन नंबर बयासी पर आते हैं। बयासी नंबर देखिएगा। हाँ, राजू ने मुझे दो पुस्तकें दी, इस वाक्य में दो किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, संख्यावाचक विशेषण है। तिरासी नंबर क्वेश्चन है, राम एक पुस्तक मुझे दो, इस वाक्य में एक किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा संख्यावाचक विशेषण है। चौरासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, सभा में पचासों लोग थे, वाक्य में विशेषण कौन सा भेद है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, अनिश्चित तो संख्यावाचक है। क्या है? अनिश्चित संख्यावाचक है। पचासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, अध्यापक ने मुझे चार पुस्तकें दी, इस वाक्य में चार किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, संख्यावाचक विशेषण है। छियासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित में से समुदायवाचक विशेषण है, तो समुदायवाचक विशेषण कौन सा इसमें? तो यहां पर आंसर हो जाएगा सभी है, प्रत्येक, दूना, तीन। सत्तासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, एक लड़का स्कूल जा रहा है, इस वाक्य में विशेषण पहचानिए। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, गणनावाचक विशेषण है। क्या है? गणनावाचक विशेषण है। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है, मोहन तुमसे चौगुना काम करता है, इस वाक्य में विशेषण पहचानिए। तो इस वाक्य में जो है आवृत्तिवाचक विशेषण है। नवासी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर नवासी देखिएगा, कई दर्शकगण किस विशेषण का उदाहरण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है। नब्बे नंबर क्वेश्चन देखिएगा, केवल अनुमानतः सर्वथा किस प्रकार के विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, परिणामवाचक विशेषण है। इक्यानवे नंबर देखिएगा, मेरे कुर्ता पैजामा में साढ़े तीन मीटर कपड़ा लगेगा, वाक्य में विशेषण पहचानिए। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी, परिणामवाचक विशेषण है। बानवे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, थोड़ा सा दूध गर्म कर दो, इस वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा अनिश्चित परिणामवाचक भेद है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, आज मुझे बहुत काम है, इस वाक्य में बहुत किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा परिणामवाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, इनमें से परिणाम बोधक विशेषण का उदाहरण कौन सा है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा सी, थोड़ा परिणाम बोधक विशेषण का उदाहरण है। पंचानवे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, आज मुझे थोड़ी सी फुर्सत मिली है, इस वाक्य में थोड़ी सी किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, परिणामवाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, आज दूध वाला बहुत देर से आया, इस वाक्य में बहुत किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा परिणामवाचक विशेषण है। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, शायद आज आप ज्यादा खाना खाए हैं, इस वाक्य में ज्यादा किस प्रकार का विशेषण है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, परिणामवाचक विशेषण है। अंठानवे नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, आटे में थोड़ा नमक डालें, वाक्य में प्रयुक्त व्याकरण पहचानें। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, अनिश्चित परिणाम वाचक है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, इनमें से कौन सा परिणामवाचक विशेषण का उदाहरण नहीं है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा ए, अनगिनत तारे। सौ नंबर क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है, परिणामवाचक विशेषण द्वारा किसका बोध होता है? तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी, क्रिया के नाप तौल का। परिणामवाचक विशेषण द्वारा किसका बोध होता है? तो क्रिया के नाप तौल पर। तो ये हो गया आपका विशेष विशेषण से संबंधित सौ क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।